नमस्कार, आप देख रहे हैं दो कदम। मैं हूं आपके साथ तिलक चावला और मेरे साथ हैं मेरे सहयोगी हरीश जायसवाल। तो आज दो के दम में बात होगी उत्तराखंड के एक ऐसी शख्सियत की जो इस वक्त उत्तराखंड सरकार के भीतर लंबे तजुर्बे के साथ एक भारी भरकम विभाग संभाल रहे हैं। वो विभाग जिस पर गाहे बगाहे कई सवाल खड़े होते हैं, वो विभाग जो भारी भरकम विभाग के साथ जिम्मेदार और चुनौतियों वाला विभाग भी है। जी, हम बात कर रहे हैं इस वक्त वित्त मंत्री, संसदीय कार्य मंत्री और पूर्व विधानसभा अध्यक्ष प्रेमचंद अग्रवाल जी। अग्रवाल जी, बहुत बहुत स्वागत है News World India में आप।
Thank you.
अग्रवाल जी, बतौर विधानसभा अध्यक्ष एक महत्वपूर्ण जिम्मेदारी होती है और ये मंत्री बन जाना बिल्कुल अलग होता है। आपके काम करने के तरीके को बहुत करीब से देखा भी है। ये बाय चांस वित्त विभाग मिल गया या बाय चॉइस मिल गया?
तिलक जी, आप मुझे जानते हैं, मैं आज तो खैर प्रशासनिक भूमिका या शासन की भूमिका में हूँ।
जी।
मैं तो पृष्ठभूमि मेरी संघ की है। 2007 में जब पहली बार विधायक बना तो मेरे हाई कमान के आशीर्वाद से, भगवान की कृपा से मैं संसदीय सचिव बना।
जी।
दूसरी बार दुर्भाग्य से कहूँ या संयोग से कहूँ कि कांग्रेस की सरकार थी। तीसरी सरकार हमारी भारतीय जनता पार्टी के रूप में जब आई तो अध्यक्ष विधानसभा का जिम्मा मुझे मेरे हाई कमान ने दिया। और चौथी बार यदि मैं विधायक चुन के आता हूँ तो आ, मुझे खुशी है इस बात की मुझे एक ऐसी जिम्मेवारी मिली जिसमें और ज़्यादा काम करने का मौका मुझे मिल रहा है। तो ये सारी बातें आप ये मान के चलिए कि ये तो मेरा सौभाग्य ही है।
आपको नहीं लगता कि सबसे मुश्किल मंत्रालय आपको मिला है?
नहीं, अब कोई काम मुश
यही जिम्मेदारी मैंने ये बात इसलिए कही क्योंकि प्रकाश पंत जी के पास ये बीमारी हुआ करती और तब उस वक्त भी वो वित्त विभाग और संसदीय कार्य मंत्री के रूप में कई बार होता था कि बहुत भारी भरकम जिम्मेदारी मिल गई, अब तो वो जिम्मेदारी और बढ़ गई।
ऐसा जिम्मेदारी कोई भी हो उसे आप भारी कहिए, चुनौतीपूर्ण करिए, लेकिन आप यदि उसके तन्मयता से उसके लिए काम कर रहे हैं और यदि आप ठीक दिशा में काम कर रहे हैं, आपकी नीति ठीक है, आपकी नीयत ठीक है, तो मुझे नहीं लगता कोई भी काम बहुत कठिन होगा या वो चुनौतीपूर्ण होगा तो उसको आप स्वीकार करेंगे तो वो कोई बहुत बड़ा आपको दिखाई देगा।
आप नीति और नीयत की बात कर रहे हैं और उत्तराखंड पर कर्ज पर कर्ज है। उत्तराखंड के हालात ये हैं, मैं आंकड़ा देख रहा था, लगभग तिहत्तर हज़ार चार सौ अठहत्तर करोड़ रुपए का कर्ज हो गया। मतलब हम घी पी रहे हैं कर्ज के, और आप कह रहे हैं कि हम सही नीयत से काम कर रहे थे। ये कौन सी नीयत थी?
देखिए, जो ऋण अभी तक जैसा आपने कहा लगभग चौहत्तर हज़ार करोड़ का कर्ज हमारे ऊपर है, यानी उत्तराखंड पे है, लेकिन ऐसा भी कह सकते हैं कि मेरे समय के पहले का है, लेकिन आज से हम इसकी शुरुआत कर रहे हैं।
जी।
और इसमें आपकी इस बात को एक बात मैं जोड़ दूं, शायद आपको इस बात की जानकारी है कि नहीं है, कि आगामी जून माह में 2022 में जो हमें 14% IGST मिलता था, जिसका लाभ हमारे उत्तराखंड को मिलता था, उस सुविधा से भी शायद हम वंचित हो रहे हैं।
हम्म। जी।
तब हमारी समस्या और बढ़ने वाली है।
जी।
तो मैंने आज भी अपने वित्त के तमाम बड़े आला अधिकारियों को बुला के ये सब बात कही है कि हम कैसे इस समस्या का निजात हम पा पाएँ, कैसे हम अपने सोर्स ऑफ इनकम और बढ़ा पाएँ, क्योंकि आने वाले समय पर हम इतनी बड़ी कर्ज की राशि हम चुकता कर देंगे या उसको आ, कम कर देंगे तो मैं नहीं कह सकता।
नहीं, ये हालात तो पहले भी थे।
लेकिन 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 आप ये देखिए कि छोटा सा राज्य हमारा है और ये भी आप स्वीकार करिए, चाहे सरकार हमारी रही हो यानी भारतीय जनता पार्टी की सरकार, चाहे कांग्रेस की रही हो, लेकिन ये बात स्वीकार सभी लोग करेंगे कि हमारे यहाँ सोर्स ऑफ इनकम बहुत कम है, सीमित साधन है, और उन सीमित साधनों के कारण
नहीं, हर बच्चा छियासठ हजार करोड़ के कर्ज तले दबा हुआ है, छियासठ हजार का कर्ज है उस पर।
ठीक है, वो ठीक है, वो ठीक है। मुझे ऐसा कोई एक स्टेट बताइए कि जहाँ पे उसके ऊपर कोई कर्जा ना हो।
हम्म।
कोई एक स्टेट ऐसा बताइए जिस पे कर्जे की रकम भारी भरकम ना हो।
लेकिन कोई जी।
हमारे यहाँ सीमित साधन है और उसके बावजूद मैंने अभी प्रयास शुरू किया है कि कैसे हम अपने जो वित्तीय संसाधन है उनको बढ़ा के और समन्वय के आधार पे कैसे हम अपने इस, इस समस्या का हम लोग निदान कर सकें या उसको ठीक ठाक कर सकें, ये हम कोशिश कर रहे हैं।
आपने एक बात कही कि आप अपनी विधानसभा में जाते थे पाँच सौ हज़ार की भीड़ में, ये पूछते थे कि कोई मेरे पे ऐसा कोई आरोप है। मैं बोलता हूँ कोई ऐसा काम जो चर्चा में रहा हो, आप वो ऐसे काम अपने गिनाए विधानसभा के।
मेरे विधानसभा क्षेत्र में ऐसा कौन सा काम है जो मैंने नहीं किया, मैं आपसे कह रहा हूँ।
हाँ नहीं नहीं, मैं आपसे पूछ रहा हूँ कि कौन सा सबसे ज़्यादा चर्चा में रहा।
मेरा चर्चा का मतलब तो थोड़ा दूसरे रूप में ले लेंगे आप।
जी जी, नहीं नहीं, अब
मैं मैं चर्चा के रूप मैं चर्चाओं में रहना नहीं चाहता हूँ। मैं जनता के साथ सीधा संवाद करके उनके, चाहे उनका कोई छोटा दुख हो, चाहे कोई उनकी छोटी खुशी हो, चाहे उनको कोई भी घटना उनके यहाँ घटी हो, चाहे कोई भी उनके यहाँ समस्या हुई हो, और उनके साथ मेरा सीधा संवाद और संपर्क हमेशा रहा है। ये मेरा आज से नहीं, पिछला तिलक जी जानते हैं मेरे स्वभाव को कि मेरा डेली रूटीन जनता के बीच में उनकी समस्या का निदान करना। हमारे यहाँ आप आइए कभी तो मेरे यहाँ सड़कें जो मेरे विधानसभा सदस्य बनने से पहले के हालात जो थे, आज उससे कई गुना ज़्यादा सड़कें मेरे इस दौरान बनी हैं। यहाँ चिकित्सा की यदि हम बात करें, चिकित्सा की आज कोई समस्या मेरे क्षेत्र में नहीं है। आप एम्स मेरे यहाँ हैं, सरकारी हॉस्पिटल है जिसमें डॉक्टर्स बड़े हैं। कभी तिलक भाई पूछते थे आपके डॉक्टर्स कितने हैं, तिलक भाई को आज बता रहा हूँ, कई दिनों बाद मुलाकात कर रहे हैं, तो वहाँ चिकित्सकों की संख्या बढ़ी है, फैसिलिटीज़ बढ़ी है, डॉक्टर्स बढ़े हैं और निजी चिकित्सक हमारे यहाँ बहुत बड़ी संख्या में है।
अध्यक्ष को प्रणाम प्रणाम की क्या जरूरत थी?
यही यही हम आपके मुंह से सुनना चाहते थे कि आपने काम जब गिनाए तो बड़ा अच्छा लगा कि आपने एक एक सांस में सारे काम गिना दिए।
अभी तो तिलक भाई बीच बीच में बोल रहे हैं तो मैं और गिनाता।
नहीं, बहुत अच्छी बात है।
नहीं नहीं, मैं मैं क्योंकि फ्लैशबैक में जाना चाहूंगा और ये बात दर्शकों को भी जाननी चाहिए। आप और मैं एक मुलाकात हुई आपकी लगभग दस साल पहले की बात है शायद, और आपने मुझे अपना ड्रीम प्रोजेक्ट दिखाया था और वो ड्रीम प्रोजेक्ट था आपके घर के जहां आपका आवास है ऋषिकेश में, उससे दस की दस कदम दूर, जहां तक मैं सही हूं मुझे याद है। और आपने जब मुझे ड्रीम प्रोजेक्ट दिखाया तो आपने कहा कि ये एक मेरा ड्रीम प्रोजेक्ट है और उसमें काम अधूरा था। मैं वहीं से ही बात को उठा रहा हूँ और मैंने आपसे कहा था कि अभी से एक साल लग जाएगा, तो आप बतौर विधायक आपने कहा एक साल नहीं एक महीने में करके दिखाऊंगा, और वो आपने एक महीने में किया था, जहां तक अगर मैं सही हूं। मैं इसलिए आपसे ये बात कह रहा हूं, वो वादा मैं आपको इसलिए याद दिला रहा हूं, आज ये चुनौती आपके स्तर पर दूसरी है। मैं इसलिए ये बात कह रहा हूं कि आपने कहा कि हमारे ऊपर कर्ज है, मैं मानता हूं ये कर्ज आपकी देन भी नहीं है, ये भी इतिहास है, लेकिन आप उस कर्ज को कम कैसे करेंगे, ये तो चुनौती है आपके सामने। आपके विधायकों के तीन गुना वेतन बढ़ जाते हैं, क्या वो परफॉर्मेंस वहां दिखा पाएंगे आप? ये ऋषिकेश नहीं है, ये उत्तराखंड है।
जिस परिप्रेक्ष्य में आपने ये सवाल किया, मैं उसी विषय पर आ रहा हूँ।
जी।
तिहत्तर करोड़ का या चौहत्तर करोड़ का जो भी ऋण हमारे पास है और उसके साथ साथ जो हमारे यहाँ वित्तीय संसाधन है, मैं लगातार अपने अधिकारियों की बैठक कर रहा हूँ। मैंने ऋषिकेश में बैठक ली है, मैंने देहरादून में बैठक ली है, मैंने काशीपुर में बैठक ली है, यहाँ अलग अलग सेक्शन की बैठक ली है और उसमें मैंने कहा किस प्रकार से हम अपने रिवेन्यू को बढ़ा सकते हैं।
नहीं, कड़क फैसले लेंगे या नहीं?
मैंने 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 मैंने
क्योंकि आपके मन, आपने अपने मंत्रियों की तनख्वाह बढ़ाई है और मंत्रियों की तनख्वाह, बात विषय ये नहीं है, अगर हम घी कर्ज तले दबे हुए और घी पी रहे हैं कंबल ओढ़ के, तो वो भी सही नहीं है।
नहीं, देखिए देखिए कुछ चीज़ें कुछ चीज़ें कुछ चीज़ें मेरे पहले की हैं, उस पर मैं कुछ कहूँ तो वो भी उचित नहीं होगा।
क्या फैसले लेंगे, कड़क फैसले? हम्म।
लेकिन आगामी जो हमारा समय हमारे सामने चुनौतीपूर्ण है, मैं तिलक जी आपको कहने को खड़ा हूँ, कहने के लिए बैठा हूँ, कहने के लिए तैयार हूँ कि हमारे को एक गांव में एक भाषा कही जाती है और जिसको आप भी तस्दीक करें, जिस तरह से आप बोल रहे हैं वो उसमें शामिल होगा कि जितनी चादर है उतना आप पैर फैलाइए और आप पैर ज़्यादा फैलाएंगे तो आपका निश्चित रूप से आपको नुकसान होगा।
हम्म। बिल्कुल। सौ सौ करोड़ पे विधायकों पे खर्च हुआ है अब तक उत्तराखंड में।
लगभग वही स्थिति वही वही स्थिति आप वही स्थिति आप बता रहे हैं। मैंने कहा ना, मैं आप ही के परिप्रेक्ष्य में ये बात कर रहा हूँ। मैंने अपने अधिकारियों से कहा है कि हम उतनी चादर फैलाएंगे जितना हमारा पैर होगा और कैसे हमारे संसाधन बढ़ें, कैसे हमारा रेवेन्यू बढ़े।
हम्म। हम्म।
और अधिकारियों ने बहुत स्पष्ट तौर पे कहा है कि एक तो हमारे खुद के अंदर ईमानदारी होनी चाहिए कि हम दूसरे को बेईमान ठहराएं और अपने आप भी ईमानदारी न रखें, तो ये अधिकार भी हमारे पास नहीं है। हम दोनों हम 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 जो हैं पार्ट पूरी तरह से जो भी हमारे सामने व्यापारी हैं, व्यवसायी हैं या अन्य लोग, अन्य जो सोर्स के हमारे साधन हैं, अब ये हमारा पर्यटन क्षेत्र है।
उदाहरण के तौर पर मैं एक एक आंकड़ा आपके सामने रखना चाह रहा हूं। जी।
अब हमारे यहाँ चारधाम यात्रा शुरू होने वाली है। अब आप बताइए, दो साल हमारे यहाँ यात्रा की क्या हालत थी?
पूरी तरह से प्रभावित थी कोरोना के नाते। जैसे मैंने अपने अधिकारियों से कहा कि जो हम किसी रेस्टोरेंट में, किसी होटल में फूड खाते हैं, भोजन करते हैं, उसमें जीएसटी लगता है। GST a part of revenue of government हमें मिल रहा है, उसको अपने खाने का खर्चा मिल रहा है, लेकिन जनता से सर्विस चार्ज भी होटल मालिक वसूल कर रहा है। अब मैंने कहा अपने अधिकारियों को, यदि वो वसूल कर सकता है तो बताइए, नहीं कर सकता तो बताइए। यदि नहीं कर सकता है तो जनता जो हमारी पूरे देश भर से आ रही है, और ऐसा खाली उत्तराखंड में हो रहा है ऐसा नहीं है, पूरे देश भर में हो रहा है। मैंने कहा सर्विस चार्ज हमारे रेस्टोरेंट मालिक को या होटल मालिक को नहीं लेना चाहिए। ये सुविधा हम यहाँ से प्रारंभ कर रहे हैं। अब इसमें हमारी
पर उसमें मैं आपको क्लियर करूंगा सर, सर्विस चार्ज आप बिल पे दे देख सकते हो और डिसअलाउ भी कर सकते हो, ये कस्टमर के उसमें होता है।
यही यही हम कर रहे हैं।
हाँ जी,
हमने कहा आप पूरे उसमें डिस्प्ले करिए कि जनता का शोषण उसमें नहीं होना चाहिए। जब आप जीएसटी ले रहे हैं तो सर्विस चार्ज नहीं ले सकते।
हाँ जी।
तो लेकिन ज़्यादातर अब किसी को पता नहीं है, अवेयरनेस की कमी है।
जी हाँ, कई लोगों पर जी,
आप आए, आपने होटल में बिल लिया, आपने पे किया, आप चले गए, आपने जो भी पेमेंट वहाँ पे देना था दे दिया, लेकिन वो जेब में किसकी जा रहा है? होटल मालिक की, रेस्टोरेंट मालिक की।
होटल मालिक के उसको टिप, उसको टिप का जो नाम दे दिया वो सर्विस।
लेकिन जनता का शोषण हो रहा है, वो वो तो ऑप्शनल है, लेकिन हमने कहा ये नहीं देना चाहिए।
हाँ जी जी।
तो हम इस पर भी आज भी मैंने यहाँ पुलिस के अधिकारियों से कहा, मैंने शहरी विकास के अधिकारियों से कहा, उसमें हम क्या कर सकते हैं करेंगे।
पर सर मैं आपका ध्यान थोड़ा दूसरी तरफ ले जाना चाहूँगा। हम खाने में ढूंढ रहे हैं जीएसटी, हम और चीज़ों में जीएसटी ढूंढ रहे हैं, पर जो उद्योग जो वापस जा रहे हैं, जिनसे बड़ा जीएसटी आ सकता था, उनकी तरफ ध्यान नहीं गया। सिंगल विंडो सिस्टम नहीं है हमारे यहाँ। बड़े बड़े आप आपने हरिद्वार आपने इंडस्ट्रियल एरिया बनाया, कोटद्वार इंडस्ट्रियल एरिया बनाया, देहरादून इंडस्ट्रियल एरिया बनाया, बड़ी कंपनियां यहाँ से वापस जा चुकी हैं, उनके लिए क्या करेंगे?
देख देखिए, मेरा मेरा ऐसा मानना है कि इंडस्ट्री जाना एक अलग इशू है, लेकिन मैं आपको दूसरी बात कहना चाह रहा हूँ। अब यहाँ हीरो होंडा है माना, हीरो होंडा की फैक्ट्री हमारे यहाँ है, उसका माल बिकने जा रहा है माना कर्नाटक में, uttar pradesh में, अन्य क्षेत्र में, तो जीएसटी वहाँ को मिलेगा, हमें नहीं मिलेगा। जहाँ पे बिकता है माल उसको मिलेगा। यदि फैक्ट्री हमारी है या नहीं है वो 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 मैटर नहीं है। हमारा माल यदि वहाँ जाके बिक रहा है तो जीएसटी का लाभ उसको मिल रहा है, हमें जीएसटी का लाभ ना आज मिल रहा, उसके होने से है या ना होने से कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा, लेकिन ये नीति जो बनी है उसके कारण हमें कहीं ना कहीं नुकसान हो रहा है। आज उसके बारे में
उसके कारण नुकसान हो रहा है। पर एक चीज़ और, जो पलायन हो रहा है, जो फैक्ट्रियां जा रही हैं यहाँ से, रोजगार का भी तो नुकसान।
नहीं, रोज़गार के की समस्या हमारे यहाँ है, लेकिन हम रोज़गार के लिए बहुत गंभीर हैं। हमने बहुत से जो संसाधन है वो तलाशे हैं। हम उसमें पूरी तरह से हमारी ये सरकार कटिबद्ध है और आने वाले समय पे रोज़गार पे हम पूरी तरह से तो नहीं कह सकते।
आठ लाख बहत्तर हजार आपके रजिस्टर्ड बेरोजगार हैं उत्तराखंड में।
नहीं ठीक है, वो तो आपका जितने भी संख्या हमेशा बढ़ेगी, लेकिन उस पर कम करेंगे, हम कोशिश करेंगे। हमारे संसाधन जो जिस प्रकार से अब, अब आप देखिए, आज आज नौकरी किसको बोलते हैं आप? सरकारी नौकरी को। एक, एक दुर्भाग्य, आप दुर्भाग्य इस बात का, आप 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 आज तिलक जी दुर्भाग्य इस बात का है कि यदि जो आदमी मेरे पास आता है कि साहब मुझे नौकरी चाहिए, प्राइवेट को नौकरी मानने को तैयार नहीं, रोजगार मानने को तैयार नहीं है।
नहीं, आ, आप आपकी आ, नहीं, सरकार की परिभाषा अगर यही है कि सरकारी नौकरी, तो फिर
या हमारे जो अपनी माना मैंने कोई होटल खोला जिसे आत्मनिर्भरता की तरफ भी हम बढ़ रहे हैं, उसको नहीं नहीं हम
तो क्या सरकार ने स्किल मैपिंग करवाई कि हमारे राज्य में ये स्किल स्किल मैपिंग की भी सुविधा है?
मैं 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 वही कह रहा हूँ ना, हमारा जो सोच हो गई कि अब सरकारी नौकरी मिली तो रोजगार मिला, हमने होटल खोला उसमें दस आदमी को हमने बढ़ाया। अब होम स्टे क्या है? होम स्टे हमारी जो हमारा जो कल्पना है वो यही तो है ना कि आप होम स्टे खोलिए।
जी।
तो माना हमारे यहाँ से जो रेलवे प्रोजेक्ट जा रहा है कहाँ, कर्णप्रयाग, वहाँ हजारों लोग लगे, लेकिन उसको लोग रोजगार रोजगार मानने को तैयार नहीं है।
हम्म, कर्णप्रयाग।
आप होटल में काम कर रहे हैं उसे रोजगार मानने को तैयार नहीं है। आप सिर्फ सरकारी नौकरी को और यदि रोजगार मानेंगे तो ये आंकड़ा भले ही बढ़ेगा, लेकिन मेरा मानना ये है यदि एक कोई व्यक्ति कोई अपना रोजगार के लिए कोई खोलता है कोई भी काम और उसके साथ साथ पांच लोग उसके जुड़ते हैं तो वो भी रोजगार की परिधि में।
तो फिर ये, लेकिन मेरा सवाल और हमारा सवाल वहीं जस का तस खड़ा है, खर्चों में कटौती को लेकर आप कुछ कदम उठाएंगे या नहीं? क्योंकि आपके विधायक और मंत्रियों के ऊपर पैसे खर्च हो रहे हैं। मैं एक उदाहरण देता हूं आपको, 2002 और 2003 में वेतन जो था माननीय भत्तों के हिसाब से मैं अगर मैं देखूं तो एक साल में जो खर्च होता था 80 लाख रुपए खर्च होता था, और आज ये बढ़कर 14 से 15 करोड़ रुपए हो चुका है और कुल खर्च जो है 100 करोड़ तक पहुंच चुका है। ये हालात है, मैं तभी कह रहा हूं, क्या आप वो कदम उठाएंगे?
मैंने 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 अभी एक उदाहरण दिया था आपको कि चद्दर उतनी ही फैलाएंगे जितने अपने पैर के नाते ही हम चद्दर फैलाएंगे।
जी। तो पहले किसने फैलाए थे?
अब ये विषय तो उनका है ना, मेरा विषय जो आपने मेरे से मैंने जवाब दिया आपको। हम कोशिश करेंगे कि कहीं ना कहीं मितव्ययिता भी रहे, संसाधन बढ़े, ऐसा समन्वय ऐसा तालमेल हो ताकि आने वाले टाइम पे वित्तीय संकट हमारे सामने जो मुझे खुद को भी दिखाई दे रहा है उसमें कहीं ना कहीं हमें निजात मिले। हम कहीं ना कहीं कोशिश करेंगे। देखिए ये बात सुनिए कि जुमा जुमा भी एक महीना मुझे हुआ है और कोशिश करेंगे इसको किस तरह से नियंत्रित हम कर सकें।
कड़े फैसले लेंगे आप?
बिल्कुल ज़रूरत पड़ी कड़े फैसले लेंगे, क्योंकि इसके बिना चारा भी शायद मुझे दिखाई नहीं देता है।
विधायक मंत्री साथ देंगे आपका?
सब साथ देंगे, हमारी सरकार साथ देगी, हम सब लोग मिलकर काम करेंगे। हम माननीय अपने मुख्यमंत्री के नेतृत्व में हम काम कर रहे हैं, सभी का इसमें आशीर्वाद रहेगा, पूरी तरह से काम करेंगे।
एक नॉन पॉलिटिकल सवाल मैं आपसे जानना चाह रहा था, क्योंकि आपकी जो पृष्ठभूमि रही है मैं उसी के थोड़ा सा फ्लैशबैक में जाके, आपने चारधाम यात्रा का जिक्र किया, ये मांग उठ रही है कि गैर हिंदू प्रवेश ना करें, नो एंट्री।
आपने आप उसको उस रूप में ले रहे हैं, मैं दूसरे रूप में ले रहा हूँ।
आपका स्टैंड कैसे?
सरकार ने निर्णय लिया कि हम सभी का वेरिफिकेशन कराएंगे।
ठीक,
सभी का वेरिफिकेशन कराने का मतलब हिंदू या गैर हिंदू नहीं है।
फिर
वेरिफिकेशन कराने का मकसद क्या है कि आप किस पृष्ठभूमि के हैं, आप किस मकसद से हमारे यहाँ आ रहे हैं। अब आप ये देखिए कि ये जो हमारा उत्तराखंड राज्य है, ये पूर्णतया शांतिपूर्ण राज्य की श्रेणी में आता है और जिस प्रकार का वातावरण आज पूरे देश के अंदर है, अब आप ये देखिए कि कोई आदमी कहीं घटना करके मेरे प्रदेश में ना आ जाए।
लेकिन संत समाज तो ये कह रहा है गैर हिंदू का मतलब तो कुछ और ही है, क्या उनकी मांग जायज है?
समा, संत समाज क्या कह रहा है वो उनका विषय हो सकता है। मैंने तो जो हमारी सरकार की सोच है मैंने आपको बताया।
मतलब ऐसा तो नहीं है ना कि एक मैसेज जो जा रहा है कि गैर हिंदू अब उत्तराखंड में नो एंट्री चार धाम यात्रा में, ऐसा तो नहीं है ना?
मैं नहीं नहीं, हमारे यहाँ देखिए, हमारे यहाँ आज की तारीख में हिंदू भी रह रहा है, मुस्लिम भी रह रहा है, सिख भी रह रहा है, अन्य लोग भी रह रहे हैं, तो हमारे यहाँ कोई ऐसा विषय तो नहीं है ना।
लेकिन शंकराचार्य जी,
लेकिन किसी भी प्रकार के अपराध को हम स्वीकार नहीं करेंगे, हमारे यहाँ अपराध नहीं होने देंगे, उसके लिए एक कदम बढ़ाया हुआ ये फैसला है।
लेकिन ये नहीं, हरिद्वार में इस तरह से फैसला लिया जाता है और कहा जाता है संत समाज की तरफ से कि हमें गैर हिंदू पसंद नहीं है, चार धाम यात्रा में उनकी नो एंट्री लगा दो, और वहीं पे सरकार की तरफ से आता है कि हम वेरिफिकेशन का काम करेंगे, तो इससे मैसेज तो गलत जा रहा है ना।
यदि यदि आपके सामने ये आया कि वेरिफिकेशन कराएंगे, ये तो नहीं कहीं कहा ना कि इस व्यक्ति का या इस जाति का कराएंगे। हमने जनरल जर, नहीं नहीं नहीं, हमारे यहाँ मैंने क्या कहा आपको, अपराधी अलाउड नहीं है, अपराधी अलाउड नहीं है।
मतलब गैर हिंदू अलाउड है नहीं? अपराधी गैर हिंदू, गैर हिंदू
मैं कह रहा कि सभी का एक वेरिफिकेशन हो।
पलायन एक बहुत बड़ी समस्या है और पलायन में हमारे जितने पहाड़ी हैं ज़्यादातर पलायन कर चुके हैं। और अब इसी समस्या जो वेरिफिकेशन की बात हो रही है, मुस्लिम ज़्यादातर पहाड़ों पे मिल रहे हैं आज की डेट में, उनका वेरिफिकेशन नहीं होना चाहिए।
अब आप एक बात को घुमा के दूसरी तरफ ले जा रहे हैं।
नहीं, मैं दूसरी तरफ नहीं, क्योंकि जहां तक इंटेलिजेंस फेलियर का, ये कहीं ना कहीं हमारी इंटेलिजेंस फेलियर भी है।
मैं मैं ये बात देखिए, अभी ये
आप ही के नेता ने मांग की थी राजेंद्र अजय ने।
ठीक है, अपना व्यक्तिगत किसी का कोई राय हो सकती है, किसी अपने व्यक्ति का कोई सुझाव हो सकता है, सभी को अधिकार है अपनी बात कहने का। लेकिन यदि माना कोई वर्षों से हमारे यहाँ रह रहा है, माना आपने कहा पहाड़ी क्षेत्र पे या पर्वतीय क्षेत्र पे मुस्लिम रह रहे हैं, तो हमारे हमने ये तो नहीं कहा कि हम तुम्हें नहीं नहीं, वो यदि रह रहे हैं तो हमारा उनसे कोई विरोध थोड़ी है।
कुछ नए मुस्लिम आ गए,
और आपको जानकारी दे दूं, हमारे पर्वतीय क्षेत्र में पुराने जो मुस्लिम हैं वो इतनी बढ़िया गढ़वाली बोलते हैं कि आप और हम उसको नहीं समझ सकते कि इतना बढ़िया।
नहीं समझ सकते, बिल्कुल मानता हूं मैं इस बात।
तो ऐसी स्थिति में हम उनके लिए वेरिफिकेशन की बात थोड़ी कर रहे हैं, हम आगंतुक के लिए वेरिफिकेशन की बात कर रहे हैं। आगंतुक, नवागंतुक, यानी कि जब माने मुख्यमंत्री जी ने यदि दो दिन पहले कहा या चार दिन पहले कहा, उसके बाद हम वेरिफिकेशन कर रहे हैं, तो उसमें कहाँ मुस्लिम और
नहीं, बिल्कुल वेरिफिकेशन होना है, हम तो उसी पे बोल रहे हैं, वेरिफिकेशन होना चाहिए। और कहीं ना कहीं पे कारगिल युद्ध में भी अगर आप देखें तो इंटेलिजेंस हमारी यहीं फेल हुई थी कि हमारे कुछ जो लोग थे वो वहाँ पर नहीं थे और उनको पलायन कर चुके थे। और जब बाद में पता लगा था तो सूत्र कुछ इसी तरह से मिले थे कि आ, मतलब पुराने लोगों ने कुछ बताया वहाँ पर, है ना।
ठीक है, हमारे यहाँ तो जो माननीय मुख्यमंत्री जी ने कहा वो अभी अभी माननीय मुख्यमंत्री जी का जो कहना है वो मैंने आपको बताया।
और हम लोग बॉर्डर से घिरे हुए हैं, चाइना से घिरे हैं जी।
निश्चित रूप से नवागंतुक का हम लोग वेरिफिकेशन करेंगे।
आप कॉमन सिविल कोड को लेकर क्या स्टैंड है आप लोगों का?
देखिए, सरकार ने जो हमारे माननीय मुख्यमंत्री जी हैं उन्होंने चुनाव से पहले कहा था कि हम कॉमन सिविल कोड लागू लागू करेंगे और पहली जो कैबिनेट हमारी हुई उसमें माननीय मुख्यमंत्री जी ने और हम हमारी माननीय कैबिनेट ने उस पर निर्णय लिया है कि हमारे यहाँ कॉमन सिविल कोड लागू होगा और उसके लिए समिति गठित होगी और संबंधित जितने पक्ष हैं उनके साथ राय मशवरा करके उसके उस कदम को हम आगे बढ़ाएं।
आप कॉमन सिविल कोड की बात कर रहे हैं, लेकिन आप लोकायुक्त को भूल गए, क्यों? खंडूरी जी का सपना कौन पूरा करेगा?
नहीं नहीं, लोकायुक्त भी अपनी जगह है और वो भी वो जो लोकायुक्त का जो विषय है वो भी अपनी जगह है और कॉमन सिविल कोड अपनी जगह है।
नहीं, लेकिन आपने अपने विजन डॉक्यूमेंट में नहीं लेकर आए लोकायुक्त को।
मुद्दे
आप आपने आप बतौर अध्यक्ष रह के आपने प्रवर समिति के पास गया और वो भी सिफारिश, जहां तक मेरी नॉलेज है, वो सिफारिश सरकार की तरफ से की गई, विपक्ष ने नहीं की वो सिफारिश। कभी ऐसा हुआ आपने प्रवर समिति के पास भेज दिया उसको?
देखिए, अब ये पिछली गवर्नमेंट में जो उस समय अध्यक्ष विधानसभा के रूप में मेरा दायित्व मैंने निभाया और अब मैं दूसरी भूमिका में हूँ और इस भूमिका में हमारी सरकार नहीं नहीं नहीं, मैंने आपको मेरी पूरी बात तो सुने आप।
हम्म, तो मतलब आप लोकायुक्त भूल गए। जी।
अपनी पुरानी भूमिका में अध्यक्ष विधानसभा का दायित्व क्या है? सरकार ने कहा कि इसे प्रवर समिति को सौंपा जाए, तो मेरा दायित्व क्या बनता है कि मैं उसी बात को आगे बढ़ाऊं। आज मैं दूसरी भूमिका में हूँ। इस विषय पे भी हमारी सरकार पूरी तरह से कहीं इस बात को छोड़ने के वाली नहीं है। इसी समय पे, उचित समय पे हम लोग इसके बारे में विचार
मैं मैं आपकी बात पे बिल्कुल सहमत हूँ, लेकिन एक उदाहरण के तौर पर क्या मैं, क्योंकि मुझे संज्ञान नहीं है, कभी ऐसा हुआ कि सरकार की तरफ से सिफारिश की गई हो कि प्रवर समिति के पास भेजने? मेरे संज्ञान में नहीं है, आपके संज्ञान में कभी कोई ऐसा?
मैंने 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 फिर कहा ये पुरानी सरकार का विषय वो पूरा हो गया, अब नई सरकार पे इसमें हमारी सरकार, मैं फिर कहने को यहाँ पे आपके सामने बैठा हूँ कि हमारी सरकार भ्रष्टाचार मुक्त यानी जीरो टॉलरेंस के आधार पे चल रही है। उसी आधार पे आप देखिए अनेकों हमारे अधिकारी सस्पेंड हुए हैं, इसी दौरान भी अनेकों अधिकारी अनेकों अधिकारी जेल में हैं।
मंत्री को कोई नहीं।
तो यही बात मैं आपसे कहने के लिए खड़ा हूँ, बोल रहा हूँ कि हम किसी भी तरह के भ्रष्टाचार को स्वीकार नहीं करेंगे। जहाँ तक लोकायुक्त की बात है, उचित समय पे इसका भी निर्णय लेंगे।
चलिए, सी आप तीस दिन पैंतीस दिन पहले आपकी दावेदारी थी सीएम बनने की, आपने इसको पक्का भी किया था कि हाँ मैं दावेदार हूँ, तो कोई मलाल रह गया है?
नहीं, अभी जो मेरे, मुझे लगता है कि जो <laughs> मेरे मुंह से एक शब्द निकला था, मैं चौथी बार का विधायक हूँ तो मैं भी क्या कम हूँ, तो उसी आधार पे आप मेरी बात कर रहे हैं।
हाँ जी।
लेकिन आप देखिए, बहुत बड़ी जिम्मेवारी मेरे हाईकमान ने मुझे दी है, ये बहुत छोटी के रूप में नहीं आंक सकता मैं। और मैंने कहा ना कि मुझे जब जब जो जिम्मेवारी मिली है मैंने बखूबी निभाई है। और मैं धन्यवाद कर रहा हूँ फिर से अपने हाईकमान का, बहुत महत्वपूर्ण मंत्रालय विभाग मुझे दिए हैं। और एक बात मैं आपसे कह रहा हूँ और सभी से कह रहा हूँ कि हे भगवान, इतनी शक्ति दे कि जितने सवाल आपने किए हैं उस पर मैं खरा उतर सकूँ। आने वाले पाँच साल हम ठीक ठाक काम करके आगे बढ़ सकें। जिस प्रकार से जिस प्रकार से अध्यक्ष विधानसभा के रूप में लोग मेरे काम की प्रशंसा करते हैं, आने वाले पाँच साल बाद जब आपका इतना प्यार आशीर्वाद मिलेगा, जनता का आशीर्वाद मिलेगा, सभी से एक बात कह रहा हूँ, ये मैं कोई दिखावे के लिए या किसी बनावट के लिए बात नहीं कर रहा हूँ।
आपकी काबिलियत पे संदेह कभी नहीं रहा, लेकिन
मैं सभी से एक बात कहता हूँ कि मुझे इतनी शक्ति प्रदान करे भगवान, और आप जैसे लोग इतनी मेरे साथ जो मार्गदर्शन मेरा करें कि जो मेरे सामने चुनौतियाँ उनको ठीक से मैं मुकाबला करके इस उत्तराखंड को जो जैसे आपने बताया जो हालात हैं उससे हम निजात दिला के आगे बढ़ सकें।
चंपावत का चक्रव्यूह भेज देंगे सीएम साहब?
बिल्कुल, इस बार चंपावत को जहाँ पे हमारे माननीय भाई कैलाश गहतोड़ी जी ने दूसरी बार यानी मिथक तोड़ा, पहली बार वो पहली बार वो वहाँ का भी मिथक था, लेकिन दूसरी बार जीते, अच्छे मतों से थे, बहुत काबिल हमारे विधायक हैं और उन्होंने इतना बड़ा एक योगदान और त्याग किया अपने माननीय मुख्यमंत्री जी के लिए। तो अब आप मान के चलिए कि उसमें हम लोग, मुझे तो ऐसा लगता है कि सामने शायद चुनौती भी देने वाले सोचेंगे कई बार,
नहीं, करण महाराज उनके नए प्रदेश अध्यक्ष हैं, वो कह रहे हैं कि मैं मांग करता हूं कि हरीश रावत या फिर हरक सिंह रावत चुनाव लड़े, कोई दिक्कत नहीं।
लड़े ना, हमें कहाँ दिक्कत है, और और उससे बड़ा चुनौती कोई लाए, लेकिन हमारी हमारी स्थिति मजबूत रहेगी, कोई दिक्कत नहीं।
अगर हरीश रावत चुनाव लड़े तो,
हमारे माननीय मुख्यमंत्री बढ़िया बहुमत से वहाँ जीतने वाले, कोई लड़े, ये उनका विषय है ना।
हरक सिंह रावत लड़ गए तो
हमारा हमारा विषय हमारा हमारा विषय है कि माननीय धामी जी जो हमारे युवा मुख्यमंत्री हैं, जिनके नेतृत्व में हम सैंतालीस पे आए और उनके नेतृत्व में ये सरकार चल रही है, उनका नेतृत्व बना रहे तो निश्चित रूप से हम किस चुनौती को चुनौती माने?
नहीं, आप कह रहे चुनौती, चुनौती हरीश रावत को चुनौती नहीं मानते तो हरीश रावत को चुनौती नहीं मानते आप?
नहीं, चुनौती दो बार तो 2017 में हारे, 2022 में एक जगह हारे, किस चुनौती की बात कर रहे हैं? मतलब जो व्यक्ति लगातार चुनाव हार रहा हो, लोकसभा का चुनाव हार रहा है, तो उसको चुनौती कहेंगे आप?
हरक सिंह रावत
आप किसी की बात करिए ना, हम कह रहे हैं कि कांग्रेस आज चुनौती कहीं दिख, दिखती नहीं है। अब हालात ये है, आज हालात ये uttar pradesh में दो आ रहे हैं, कांग्रेस जो राष्ट्रीय पार्टी हुआ करती थी, और आप ये देखिए कि जिनकी सरकार होती, जिनकी तूती बोलती थी, कितने आए?
आपको मलाल है हरक।
दो। हमारे यहाँ कितने आए? उन्नीस। कितने में से? सत्तर में से। आप जैसे मित्र हमारे जो मीडिया के लोग, भविष्य वक्ता, सब बोल रहे थे कांग्रेस पचास, चालीस, पैंतालीस, कहाँ गई?
आज क्या हालत है उनकी? हरीश धामी जी कुछ बोल रहे हैं, गोदियाल जी कुछ बोल रहे हैं, प्रीतम सिंह जी कुछ बोल रहे हैं और गो और हमारे कर्ण महाराज जी कुछ बोल रहे हैं।
तो फूट फूट का फ़ायदा मिल गया।
तो धामी जी को आप नो एंट्री कर रहे हैं क्या? वो तो आना, आना चाह रहे हैं धामी जी तो, हरीश धामी जी।
क्या नहीं, हरीश धामी जी आए ना, हमें कहाँ दिक्कत है। हमारे यहाँ तो देखिए सभी लोग, अब आपको बढ़िया आपने सवाल किया है, यदि एक तरफ तो कांग्रेस को आप चुनौती की बात कर रहे हैं और एक तरफ कांग्रेस के लोग इधर आ रहे हैं, तो चुनौती किसके लिए?
नहीं, मैं तो हरीश धामी का जिक्र कर
आज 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 जो है, जैसा मुझे हालांकि कहना तो नहीं चाहिए, लेकिन मैं ये कह रहा हूं कि आने वाले समय पे कांग्रेस के लोग ये सोचेंगे कि कांग्रेस में रहना है या किसी और जगह जाना है, क्यों हालत ये होगी आज।
तो हरीश धामी का welcome है ना आपकी तरफ से?
कोई भी आए सबका welcome है, कोई आए सबका welcome है।
हरक सिंह रावत जाने का मलाल है उनके।
नहीं नहीं, अब जो जो पार्टी ने जिस तरह से निर्णय जिस समय लिया, बहुत उचित निर्णय सरकार हमारी हाईकमान का था, वो परिस्थितियों में मैं जाना नहीं चाहता हूँ। लेकिन आप देखिए कि हरक सिंह जी का हमने कितना सम्मान किया। आप आए, आपको प्रभावशाली आप मंत्री रहे,
तो यशपाल आर्य भी तो गए,
नहीं तो गए तो आप ये देखिए ना आज कहाँ है, आज नेता प्रतिपक्ष हैं, उनके उनके लड़के चुनाव हारे ना, हमारे यहाँ तो दोनों जीत के आए थे ना।
नेता प्रतिपक्ष है।
ये भारतीय जनता पार्टी के मजबूत स्थिति को दर्शाता है ना।
हम्म, परिवारवाद को भी
अब आप देखिए हमारे यहाँ परिवारवाद कहाँ है, हमारे यहाँ कहाँ है, हम हमारे हमारे यहाँ परिवारवाद कहाँ है, आज हमारे यहाँ परिवारवाद कहाँ है, आज आज हमारे यहाँ परिवारवाद नहीं है, बिल्कुल स्पष्ट।
तभी तो टिकट मिला, रात को आए और सुबह आपने टिकट दे दिया उनको। परिवार को ही टिकट दिया आपने, पिता और पुत्र दोनों को टिकट दिया आपने, आपने पिता और पुत्र दोनों को।
आज 2022 की बात करिए।
2022 की।
2022 में नहीं है वो।
<laughs>
चलिए।
चलिए, नई नई जिम्मेदारी आपको मिली है और हमेशा की तरह शुभकामनाएं आपको। आपने News World India के लिए वक्त निकाला, वही हमेशा प्यारी मुस्कान के साथ उत्तराखंड का भी उद्धार करिए, जैसे ऋषिकेश का किया आपने।
thank you, बहुत बहुत धन्यवाद।
तो ये थे हमारे साथ प्रेमचंद अग्रवाल, जिन्होंने बेबाक अंदाज से अपनी बात को रखा। एक मजबूत विभाग जिनकी चुनौती बड़ी है और खुलकर वो कह रहे हैं कि हाँ ये चुनौती मुझे स्वीकार है। पांच साल में देखेगा उत्तराखंड वित्तीय नजरिए से एक बेहतर परिप्रेक्ष्य में आपको दिखाई देगा। चलिए उम्मीद करते हैं अगली बार होगी एक नई शख्सियत से मुलाकात। फिलहाल हमें दीजिए इजाजत। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।